नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand में कोरोना संक्रमितों की संख्या बढ़ी, छियालीस नए मरीज मिले। Jharkhand में कोविड 19 के एक्टिव केस लगातार बढ़ रहे हैं, इसको लेकर स्वास्थ्य विभाग अलर्ट है। राजधानी Ranchi में सबसे अधिक इक्यासी कोरोना के मरीज हैं। वहीं पिछले 24 घंटे में छियालीस नए कोरोना मरीज मिले हैं। बता दें, Jharkhand में कोरोना वायरस से संक्रमित मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। पिछले 24 घंटे में पाँच हज़ार दो सौ उनचास संदिग्ध मरीजों की जांच में छियालीस नए कोरोना संक्रमित मिलने की पुष्टि हुई है। हालांकि 26 लोगों ने कोरोना को मात भी दी है, लेकिन इसके बावजूद एक्टिव केस की संख्या दो सौ छियालीस से बढ़कर दो सौ चौरासी हो गई। बता दें, पिछले 24 घंटे में सबसे अधिक 12 नए कोरोना संक्रमित लोहरदगा से मिले हैं, जबकि बोकारो में दो, देवघर में चार, जमशेदपुर में चार, गिरिडीह में दो, गोड्डा में दो, गुमला में दो, हजारीबाग में एक, लातेहार में चार, पलामू में एक, Ranchi से सात नए संक्रमित मिले हैं। गुमला को मिला प्रधानमंत्री अवार्ड। गुमला जिले को holistic development through aspiration district programme overall progress with special focus on sanctuary की श्रेणी में देश के सबसे प्रतिष्ठित अवार्ड प्रधानमंत्री अवार्ड से नवाजा गया। दिल्ली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने डीसी सुशांत गौरव को सम्मानित किया है। मौके पर गुमला में हुए कार्यों को वीडियो के माध्यम से दिखाया गया। बताते चले कि प्रतिवर्ष सिविल सर्विस डे के दिन पूरे देश में लोक प्रशासन की विभिन्न कोटियों में उत्कृष्ट कार्य करने वाले जिलों, सरकारी विभागों व सार्वजनिक उपक्रमों को प्रधानमंत्री अवार्ड से नवाजा जाता है। इस वर्ष Jharkhand के इतिहास में पहली बार लोक प्रशासन में उत्कृष्टता के लिए प्रधानमंत्री अवार्ड हेतु गुमला जिले को इस प्रतिष्ठित अवार्ड के लिए चुना गया। ये न सिर्फ गुमला जिले के लिए बल्कि पूरे Jharkhand के लिए भी एक गौरव का दिन रहा है। वीरेंद्र राम का दावा, परिवार के लोग सब्जी बेचकर कमाए करोड़ों। ग्रामीण विकास विभाग के सस्पेंड चीफ इंजीनियर वीरेंद्र राम के पारिवारिक सदस्यों ने गाजर, मूली और सब्जी बेची। वहीं इसके तीनों बेटे ने कंप्यूटर जॉब किया और ट्यूशन पढ़ाया। वीरेंद्र राम ने दावा किया था कि उसके परिवार ने करोड़ों रुपए की कमाई इन्हीं सबसे की है। वीरेंद्र राम और उनके बेटे के नाम पर दायर आयकर रिटर्न से यह जानकारी मिली है। हालांकि इस तिकड़म के बाद भी सभी करदाताओं के बैंक खाते में रिटर्न में दिखाई गई आमदनी से ज़्यादा नकद राशि जमा हुई थी। इसका उल्लेख Ranchi के सीए प्रदीप कुमार जैन द्वारा दाखिल आयकर रिटर्न में किया गया। हालांकि ईडी से पूछताछ के दौरान वीरेंद्र राम ने यह माना है कि उनके पारिवारिक सदस्यों ने कभी सब्जी नहीं बेची, बेटों ने कभी कंप्यूटर जॉब नहीं किया और न ही ट्यूशन पढ़ाया। सारी रकम टेंडर के कमीशन की थी।
आईएएस छवि रंजन ने मई के पहले हफ्ते बाद का मांगा समय। आईएएस अधिकारी छवि रंजन को ईडी ने जमीन घोटाले मामले में समन जारी किया था। इसके अनुसार आज इन्हें ईडी के सामने उपस्थित होना था, लेकिन वे आज उपस्थित नहीं हो पाए। इसकी सूचना उन्होंने पहले ही ईडी को ईमेल के माध्यम से दे दी थी। उपस्थित न हो पाने का कारण उन्होंने पितृत्व अवकाश को बताया है। ये जानकारी छवि रंजन के वकील अभिषेक गुप्ता ने दी है। वे आज ईडी के Ranchi स्थित कार्यालय में फिजिकल कॉपी देने आए थे। बता दें, वकील अभिषेक गुप्ता ने बताया कि Ranchi के पूर्व उपायुक्त छवि रंजन को ईडी ने समन भेजकर पूछताछ के लिए बुलाया था, लेकिन सरकार से उन्हें पहले ही 17 अप्रैल से लेकर 1 मई तक पितृत्व अवकाश की छुट्टी मिल चुकी थी, इसलिए हमने आवेदन देकर मई के पहले हफ्ते के बाद का वक्त देने का निवेदन किया है। रिम्स में हड़ताल से 28 मरीजों की मौत मामले की जांच। हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्र व जस्टिस आनंद सेन की खंडपीठ में रिम्स में जूनियर डॉक्टर्स और नर्सों की हड़ताल की वजह से 28 मरीजों की मौत मामले में कार्रवाई की मांग को लेकर दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद अदालत ने मामले में सेवानिवृत्त जिला जज की अध्यक्षता में जांच कमेटी बनाने का निर्देश दिया। अदालत ने सरकार से उक्त कमेटी को लेकर जवाब मांगा है। मामले में अगली सुनवाई 4 मई को निर्धारित की गई। इस संबंध में Jharkhand छात्र संघ ने हाई कोर्ट में जनहित याचिका दाखिल की है। याचिका में हड़ताल के दौरान मरीजों की मौत के लिए दोषियों के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग की गई है। जमशेदपुर में गहराया पेयजल संकट तो फूटा लोगों का गुस्सा। बढ़ती गर्मी के साथ Jharkhand में पेयजल संकट गहराता जा रहा है। बढ़ते तापमान की वजह से नदी, तालाब और झरने जैसे जल स्रोत सूख गए हैं और भूमिगत जल का स्तर भी काफ़ी नीचे चला गया। स्थानीय निकाय और प्रशासन द्वारा किया जा रहा इंतजाम नाकाफ़ी साबित हो रहा है। टैंकर से पानी की आपूर्ति की जाती है, लेकिन वो नहाने, पीने और कपड़े धोने जैसे बुनियादी ज़रूरतों के लिए काफ़ी कम नहीं है। ऐसे में जमशेदपुर स्थित भुइयाडीह के बाबूडीह मोहल्ले में लोग पेयजल की किल्लत से आक्रोशित होकर सड़क पर उतर आए। बता दें, शुक्रवार को भुइयाडीह के बाबूडीह मोहल्ले के लोग बर्तनों के साथ पेयजल की किल्लत के विरोध में सड़क पर उतर आए। दरअसल बाबूडीह मोहल्ले की कुल आबादी तकरीबन पच्चीस हज़ार है। वैसे तो मोहल्ले में जुस्को द्वारा पानी की सप्लाई की जाती है, लेकिन पिछले एक सप्ताह से पानी का प्रेशर काफ़ी कम है। इसकी वजह से लोगों को रोज़मर्रा की दिनचर्या में परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। जेबीवीएनएल ने खरीदी 400 मेगावाट अतिरिक्त बिजली। Jharkhand में राजधानी Ranchi सहित सभी जिलों में बिजली की आंख मिचौली से राहत मिलने की उम्मीद है। बता दें, मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के निर्देश का असर दिखने लगा है। Jharkhand बिजली वितरण निगम की रिपोर्ट के मुताबिक राज्य में लगातार दूसरे दिन गुरुवार को भी फुल लोड बिजली की आपूर्ति की गई।
राहत की बात यह है कि जेबीवीएनएल ने इंडियन एनर्जी एक्सचेंज से अगले 10 दिनों में प्रतिदिन 400 मेगावाट अतिरिक्त बिजली की अग्रिम खरीद सुनिश्चित कर ली है। मांग और आपूर्ति में लगभग अतने का ही अंतर बना हुआ है। जेबीवीएनएल के इस प्रबंध से लोड शेडिंग शून्य हो गया है। दूसरी ओर स्थानीय स्तर पर ब्रेक डाउन को दुरुस्त कर जल्द आपूर्ति बहाल करने के प्रयास में जेबीवीएनएल की टीम को मुस्तैद कर दिया गया है। अंडर 16 क्रिकेट लीग में गढ़वा को हराकर सुपर लीग में लातेहार। Jharkhand स्टेट क्रिकेट एसोसिएशन के तत्वावधान में जिला स्टेडियम में खेले जा रहे अंडर 16 क्रिकेट लीग के छठे व अंतिम मैच में शुक्रवार को लातेहार ने गढ़वा के छह विकेट से हराकर सुपर लीग में प्रवेश किया। गढ़वा ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए इकतीसवें ओवर में 101 रनों पर ही ढेर हो गई। वहीं अंकित राज ने 25, मानसदीप ने 14, तरुण गौरव ने 13 व अमन राज चौहान ने 12 रन बनाए हैं। लातेहार की ओर से उज्जवल कुमार सिंह ने चार, राजीव उरांव ने तीन व आनंद कुमार ने दो विकेट लिए। वहीं जवाबी पारी खेलते लातेहार जिला की टीम ने सोलहवें ओवर में चार विकेट के नुकसान पर लक्ष्य हासिल कर लिया है। cm Hemant ने जम्मू कश्मीर में पाँच जवानों की शहादत पर जताया शोक। Jharkhand के सीएम Hemant सोरेन ने जम्मू कश्मीर के पूंछ में आतंकी हमले में पाँच जवानों की शहादत पर शोक व्यक्त किया है। Hemant सोरेन ने ट्वीट कर लिखा है कि पाँच अमर वीर जवानों की शहादत की खबर अत्यंत पीड़ादायक है। परमात्मा वीर जवानों की आत्मा को शांति प्रदान कर शोकाकुल परिजनों को दुख की यह विकट घड़ी सहन करने की शक्ति दे। अमर वीर जवानों की शहादत को शत शत नमन। बता दें कि गुरुवार 20 अप्रैल दोपहर करीब तीन बजे जम्मू कश्मीर के पूंछ में सेना के एक वाहन में अचानक आग लग गई थी। बताया गया कि सेना के जवान ट्रक से सब्जी और अन्य जरूरी सामान लेने गए थे। शुरुआत में इसे हादसा माना गया है। Jharkhand के अड़सठ सौ सैंतीस स्कूलों के लिए बेंच डेस्क की होगी खरीदारी। Jharkhand के अड़सठ सौ सैंतीस स्कूलों में बेंच डेस्क की कमी है। छियासठ सौ इकहत्तर प्रारंभिक स्कूल और एक सौ छियासठ हाई व प्लस टू स्कूल में बेंच डेस्क बच्चों के अनुपात में नहीं है। इस वजह से संबंधित स्कूलों के बच्चे जमीन पर बैठकर पढ़ने को मजबूर हैं। इसका खुलासा अधिकारियों की स्कूल के भ्रमण और समाचार पत्रों की खबरों से हुआ है। जिन स्कूलों में बेंच डेस्क की खरीदारी की जानी है, वैसे सभी स्कूलों की संख्या राज्य सरकार ने जिलों को उपलब्ध करा दी है। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद ने इस बाबत सभी जिलों को निर्देश दे दिया है। जेईपीसी की राज्य परियोजना निदेशक किरण कुमारी पासी की ओर से डीईओ डीएससी को भेजे गए निर्देश में 30 जून तक अनिवार्य रूप से संबंधित स्कूलों में बेंच डेस्क की खरीदारी कर लेनी है।
बर्तन में छिपकली गिरने के कारण बिगड़ी 150 लोगों की तबीयत। बलियापुर के हुचुक टांड में लगे मेले में चाट गोलगप्पे खाने से फूड पॉइजनिंग के शिकार हुए 150 लोगों में से गुरुवार को 146 को छुट्टी दे दी गई है। दो बच्चे और दो महिलाएं अभी इलाजरत हैं। दो महिलाओं को गुरुवार को भी भर्ती कराया गया। वहीं अस्पताल के डॉक्टर यूके ओझा ने कहा है कि सभी खतरे से बाहर हैं, एक दो दिनों में उन्हें भी डिस्चार्ज कर दिया जाएगा। मरीजों को एक सप्ताह तक हल्का व सादा भोजन करने की सलाह दी गई है। इधर फूड पॉइजनिंग से बीमार पड़ने वाले बुधन रवानी का कहना है कि मेला में जिस दुकान से उन लोगों ने चाट गोलगप्पा खाया था उसका तीन स्लॉट लगा हुआ था। दुकान काफ़ी बड़ा था। बुधन का कहना है कि घटना के बाद पूछताछ में दुकानदार ने बताया कि चाट में छिपकली की तरह का एक प्रकार का कीड़ा गिर गया था। जामताड़ा में आर्मी के नाम पर साइबर ठगी। जामताड़ा में साइबर ठगी का अनोखा मामला सामने आया है। साइबर अपराधियों ने आर्मी जवानों के लिए खाना बनाने का ऑर्डर देकर होटल संचालक को झांसे में लिया और उसके खाते से एक लाख रुपए उड़ा लिए। साइबर ठगी का शिकार हुए होटल संचालक ने जामताड़ा साइबर थाने में प्राथमिकी दर्ज कराई है। दर्ज प्राथमिकी में होटल संचालक ने बताया कि साइबर अपराधी ने उन्हें 25 जवानों के लिए खाने का ऑर्डर दिया, फिर क्यूआर कोड भेजकर भुगतान की बात कही। क्यूआर कोड स्कैन करते ही खाते से एक लाख रुपए की निकासी हो गई। बता दें, घटना के संबंध में मिली जानकारी के मुताबिक पीड़ित निकेत साहू का मिहिजाम थाना क्षेत्र अंतर्गत चितरंजन स्टेशन के सामने साई नाम का होटल है। धन्यवाद।